नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं आपके लिए General Knowledge के कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। तो दोस्तों, वीडियो बहुत ही इंटरेस्टेड होने वाली है। अगर आप कर रहे हैं किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी तो आपको इस वीडियो को एंड तक देखना चाहिए। ज़्यादा टाइम ख़राब नहीं होगा आपका, वीडियो बहुत ही छोटी होगी। इस वीडियो में केवल पाँच क्वेश्चंस होंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो दोस्तों, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आपको ये वीडियो हंड्रेड परसेंट पूरी वीडियो देखनी चाहिए। और अगर आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो आपको हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना चाहिए, क्योंकि मैं अपने चैनल पर लेकर आता रहता हूं इसी तरह से General Knowledge और current affairs and government job notifications की वीडियो लेकर। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो हमारा आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, नौ जनवरी दो हज़ार बीस को हरगोविंद खुराना की जयंती मनाई गई, उन्हें किस वर्ष नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो नौ जनवरी दो हज़ार बीस के लिए दोस्तों हरगोविंद खुराना की जयंती मनाई गई है। तो ये क्वेश्चन है कि उन्हें किस वर्ष नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो क्वेश्चन नंबर वन का दोस्तों यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा उन्नीस सौ अड़सठ। जी हाँ दोस्तों, हरगोविंद खुराना के लिए उन्नीस सौ अड़सठ में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले मैं आपके लिए एक बार इस क्वेश्चन की डिटेल में कुछ बता देना चाहता हूं। हरगोविंद खुराना को उन्नीस सौ अड़सठ में मार्शल डब्ल्यू निरेनबर्ग और रॉबर्ट डब्ल्यू होली के साथ जेनेटिक कोड के क्षेत्र में अनुसंधान के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। उन्नीस सौ बहत्तर में उन्होंने प्रथम कृत्रिम जीन का निर्माण किया था, तो इसीलिए इनको उन्नीस सौ अड़सठ में संयुक्त रूप से नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और इन्हें नोबेल पुरस्कार किस किस के साथ में मिला था? तो मार्शल डब्ल्यू निरेनबर्ग और रॉबर्ट डब्ल्यू होली के साथ में हरगोविंद खुराना जी के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था उन्नीस सौ अड़सठ में। तो ये आपके लिए ध्यान में रखने वाली बातें हैं। इनके लिए संयुक्त रूप संयुक्त रूप से नोबेल पुरस्कार मिला था मार्शल डब्ल्यू निरेनबर्ग और रॉबर्ट डब्ल्यू होली के साथ में इनके लिए हरगोविंद खुराना जी के लिए उन्नीस सौ अड़सठ में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर टू, प्रथम अग्रिम अनुमानों के साथ अनुसार दो हज़ार उन्नीस बीस में भारत की विकास दर कितना रहने का अनुमान है? क्वेश्चन मैं एक बार फिर पढ़ देता हूं। प्रथम अग्रिम अनुमानों के अनुसार दो हज़ार उन्नीस बीस में भारत की विकास दर कितना रहने का अनुमान है? तो क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर होगा दोस्तों पाँच परसेंट। जी हाँ दोस्तों, जो अनुमान लगाए जा रहे हैं उसके हिसाब से 2019-20 में भारत की विकास दर पाँच परसेंट रहने का अनुमान है। तो दोस्तों यहाँ पर जैसा कि आप देख रहे हैं ये डिटेल इन्फॉर्मेशन चल रही है इस क्वेश्चन के बारे में, तो आप इसके लिए भी पढ़ सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ पे इस इस क्वेश्चन के बारे में जो भी एक्स्ट्रा नॉलेज है वो आपके लिए यहाँ पर मिल रही है। तो जनवरी 2020 के पहले हफ्ते में केंद्र सरकार ने 2019-20 के लिए जीडीपी विकास दर का प्रथम अग्रिम अनुमान जारी किया है। इस वर्ष अर्थव्यवस्था में पाँच परसेंट की दर से वृद्धि होगी। पिछले वर्ष आर्थिक सर्वेक्षण में विकास दर सात परसेंट रहने के अनुमान लगाया गया था। तो दोस्तों पिछले वर्ष ये जो विकास दर थी वो सात परसेंट रहने का अनुमान लगाया गया था और इस बार जनवरी के पहले हफ्ते में ही इसको लगा लिया गया है इसका अनुमान, और ये पाँच परसेंट रहने की पाँच परसेंट की वृद्धि होगी। तो क्वेश्चन नंबर टू हमारा कंप्लीट हुआ। क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर थ्री है, नौ जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में मनाया गया। नौ जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत किस वर्ष लौटे थे? महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत किस वर्ष लौटे थे? तो यहाँ पर आपका जो आंसर होगा वो होगा 1915। जी हाँ दोस्तों, महात्मा गांधी 1915 में भारत लौटे थे। 1915 में महात्मा गांधी भारत लौटे थे। तो यहाँ पर आप डिटेल इन्फॉर्मेशन भी चल रही है, इसको आप पढ़ते रहा करिए साथ ही साथ क्वेश्चन के, बाकी मैं आपको बताऊंगा तो ज़रूर ही इसके बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, नौ जनवरी दो हज़ार सॉरी नौ जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन आपका क्लियर होता है कि प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है, तो वो मनाया जाता है आपका नौ जनवरी के लिए। इस दिवस के द्वारा भारत के विकास में विदेशों में रहने वाले भारतीय समुदायों के लोगों के योगदान के प्रति सम्मान व्यक्त किया जाता है। इसी दिन राष्ट्रपिता महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से स्वदेश वापस आए थे। तो 9 जनवरी के लिए ही महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से स्वदेश वापस आए थे। इस दिवस को मनाने की शुरुआत 2003 से हुई थी। तो आपका वो क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि प्रवासी भारतीय दिवस किस वर्ष से मनाया जाता है, तो आपका ऑप्शन करेक्ट होगा 2003, मतलब 2003 से प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फोर है हमारा, 2022 राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन किस शहर में होगा? तो 2022 में जो राष्ट्रमंडल यानी कि जो कॉमनवेल्थ गेम्स होने वाले हैं उनका आयोजन किस शहर में होगा? तो 2022 में दोस्तों जो राष्ट्रमंडल खेल होने वाले हैं यानी कि कॉमनवेल्थ गेम्स, उनका आयोजन बर्मिंघम शहर में होगा।
बर्मिंघम शहर दोस्तों इंग्लैंड में स्थित है। तो राष्ट्रमंडल खेल यानी कि राष्ट्रमंडल खेलों के लिए इंग्लिश में बोलते हैं कॉमनवेल्थ गेम्स। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि राष्ट्रमंडल खेल 2022 का आयोजन इंग्लैंड के बर्मिंघम शहर में किया जाएगा। यह ऐसा तीसरा मौका है जब इंग्लैंड इस इवेंट का आयोजन करेगा, मतलब इंग्लैंड तीसरी बार राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन करेगा। इन खेलों का आयोजन 27 जुलाई से 7 अगस्त 2020 के बीच किया जाएगा। तो जो हमारे कॉमनवेल्थ गेम्स हैं इस साल के, वो 27 जुलाई से 7 अगस्त 2020 के बीच में होने हैं, के बीच किया जाएगा। हाल ही में भारत ने राष्ट्रमंडल शूटिंग शूटिंग और आर्चरी इवेंट का आयोजन करने के लिए प्रस्ताव भेजा है। हाल ही में भारत ने राष्ट्रमंडल शूटिंग और आर्चरी इवेंट करने का प्रस्ताव भी भेजा है। तो आज का हमारा दोस्तों लास्ट क्वेश्चन होगा क्वेश्चन नंबर फाइव, इसरो द्वारा लॉन्च की जाने वाली नई उपग्रह श्रृंखला का नाम क्या है? इसरो द्वारा लॉन्च की जाने वाली नई उपग्रह श्रृंखला का नाम क्या है? तो दोस्तों इस उपग्रह श्रृंखला का नाम है I D R S S. यहाँ पर आप डिटेल इन्फॉर्मेशन में शायद यहाँ पढ़ रहे होंगे, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो मैं आपके लिए बता देता हूँ। इसरो का नया उपग्रह I D R S S, इसकी दोस्तों फुल फॉर्म होती है Indian data relay satellite system, Indian data relay satellite system. तो हाल ही में इसरो का नया उपग्रह पृथ्वी की निम्न कक्षा में भारतीय उपग्रहों को ट्रैक करेगा। यह एक नई उपग्रह श्रृंखला है जो अंतरिक्ष में भारत की परिसंपत्तियों के बीच संचार स्थापित करेगी। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के पांच क्वेश्चंस। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके काम की होगी और आपके लिए video pasand आई होगी। अगर video pasand aaye to video को like ज़रूर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें। और दोस्तों इस वीडियो की जो पीडीएफ फाइल होगी वो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसी लगी आपको ये वीडियो, और आपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिया होगा। अगर नहीं किया है तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दें। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।